इस वीडियो में हम टेस्ट करने वाले हैं The Whole Truth के no added sugar milky nutty fruit and nut chocolate bar को। वेजिटेरियन प्रोडक्ट है, इस तरह से इसकी जो आपको पैकिंग देखने मिलती है। यहाँ पे बेसिकली यही प्रमोट कर रहे हैं No Added Sugar, तो इसके अंदर जो है एडेड शुगर इसमें नहीं है। फिर जो बात करते हैं यहाँ पे चॉकलेट का इलस्ट्रेशन दिया गया है, तो chocolate is milky and nutty है, made with cocoa, dates, milk, almond and raisins, that's all. Bean to bar वगैरह यहाँ पे लिखा है। नेट कंटेंट इसका 50 ग्राम, प्राइसिंग है इसकी नाइन्टी नाइन रुपीज़। Ingredients की बात करें तो यहाँ पे जो 100% इंग्रेडिएंट और कौन सा इंग्रेडिएंट कितने परसेंट ऐड किया हुआ है यहाँ पे इन्होंने बताया, इसलिए जो हंड्रेड परसेंट जो है क्लीन लेबल के अंडर जो इनका ये प्रोडक्ट आता है, नथिंग टू हाइड वगैरह। तो यहाँ पे आप देख सकते हो डेट पाउडर है 30.1%, कोका है 28, होल मिल्क पाउडर है, आमंड है एंड रेजिन है। टोटल 100% जो है जो Ingredients ऐड किए वही है, कोई आर्टिफिशियल फ्लेवर नहीं है इसके अंदर, फॉल्स क्लेम नहीं है, एडेड फ्लेवर नहीं है और ये आर्टिफिशियल स्वीटनर्स इसके अंदर नहीं है, Added Sugar नहीं है, जो कि बहुत अच्छी बात है। तो डेफिनेटली इंग्रेडिएंट वाइज जो ये एकदम अच्छा प्रोडक्ट है, बहुत हेल्दी प्रोडक्ट है मैं कहूँगा। न्यूट्रिशन फैक्ट्स यहाँ पे देख सकते हो, as per 100 gram, as per 10 gram serving इसका नेट कंटेंट है 50 ग्राम। तो आपको एज पर 50 ग्राम जो यहाँ पे न्यूट्रिशन फैक्ट्स कैलकुलेट करने पड़ेंगे। बात करते हैं मैन्युफैक्चर एंड बेस्ट बिफोर की, तो यहाँ पे आपको इसकी मैन्युफैक्चरिंग बेस्ट बिफोर, तो इसकी शेल्फ लाइफ है 6 मंथ्स है from date of manufacturing. Again आपको जैसे कूल एंड ड्राई प्लेस में रखना है, अवॉइड फ्रॉम डायरेक्ट सनलाइट। यहाँ पे एलर्जी एडवाइस भी यहाँ पे इन्होंने दी हुई है। फिर जो है बात करते हैं इसके manufacturing date and best before की, तो यहाँ पे FITSHIT Health Solutions Private Limited इनका ऑफिस है अंधेरी मुंबई में। यहाँ पे इसकी मैन्युफैक्चरिंग एंड मार्केटिंग होती है, यही ओनर है, इनका लाइसेंस नंबर है। क्वेश्चन क्वेरीज होंगी तो ये सेम जो एड्रेस है और ये मेल आईडी और इस नंबर पे आपको इन्हें जो है कॉन्टैक्ट करना है। और यहाँ पे जो है सिर्फ आपको जो नेचुरली ऑकरिंग जो शुगर है वही देखने मिलेगी, 34.6 gram as per 100 gram. Added sugar zero है, जैसे कि यहाँ पे इन्होंने प्रॉमिस किया हुआ है। तो चलिए अब इसे जो है ओपन कर लेते हैं और जो है टेस्ट कर लेते हैं किस तरह से जो इसकी टेस्ट देखने मिलती है। तो यहाँ से जो है इसे कट कर लेंगे, निकाल लेते हैं बाहर। तो एज यूजुअल जो यहाँ पे आप देख सकते हो पैक के अंदर जो है और एक पैक हमें यहाँ पे देखने मिला। Not all cravings are the same, so why should all pieces of chocolate bar be. तो थोड़े लार्ज, मीडियम, स्मॉल, एक्सेल ऐसे टाइप में जो इसके ऐसे आपको क्यूब्स देखने मिलेंगे, चॉकलेट क्यूब्स, मतलब एक ही साइज़ के जो है <clears throat> क्यूब्स इसके अंदर नहीं, अलग अलग साइज़ के क्यूब इसके अंदर है, तो वो भी देख लेते हैं। तो यहाँ पे आप देख सकते हो डेट्स वगैरह आपको देखने मिलेंगे, आमंड्स है, रेजिन्स है, और इस तरह से जो है ये chocolate bar जो है देखने मिलती है। कोई क्यूब जो है लार्ज है, कोई स्मॉल है, कोई मीडियम है, कोई एक्स्ट्रा लार्ज है, कोई एक्स्ट्रा स्मॉल क्यूब है। तो इस तरह से इसके जो है क्यूब देखने मिलते हैं। तो यहाँ पे आप इलस्ट्रेशन वगैरह से भी देख सकते हो इसे कंपेयर करके।
तो इस तरह से चॉकलेट बार है। चलिए अब जो इसे Taste करता हूँ और आपको बताता हूँ कि एग्जैक्टली इसकी Taste कैसे लगती है विदाउट Added Sugar. तो जो एक्स्ट्रा स्मॉल है ये वाला पार्ट क्यूब, इसे निकाल के मैं Taste करता हूँ। तो डेफिनेटली बहुत अच्छी Taste यहाँ पे आ रही है। मेनली जो ये डेट पाउडर है, डेट की जो फ्लेवर होता है डेट का, उसकी Taste यहाँ पे मुझे बहुत अच्छी आ रही है। कोका की आ रही है, मिल्क पाउडर की आ रही है, आमंड तो यहाँ पे आप देख सकते हो इसके पीसेस है आमंड के यहाँ पे। तो अभी स्मॉल क्यूब लेता हूँ, तो आमंड और रेजिन यहाँ पे आप देख सकते हो। तो आमंड और रेजिन यहाँ पे आपको देखने भी मिलेंगे, तो इनकी भी Taste इसके अंदर जो देखने मिलती है। तो डेफिनेटली टेस्टी चॉकलेट बार भी है, मिल्की नटी, और जो है तो इस तरह से एक तरह से टेस्टी भी है और हेल्दी भी है। जैसे कि Ingredients आप देख सकते हो, हेल्दी इस तरह से जो कमर्शियल चॉकलेट बार आती है उनके कंपैरिजन में डेफिनेटली हेल्दी है। बट एट द एंड ये चॉकलेट ही है तो आपको ज़्यादा नहीं कंज्यूम करना चाहिए, भले ही जो Ingredients है वो नेचुरल हो बहुत सारे इसमें से, uh, बस आपको ओकेशनली कंज्यूम करना चाहिए क्योंकि शुगर आपको इसमें से मिलेगी, इसलिए कह रहा हूँ। तो डेफिनेटली आप जो है इस द होल ट्रूथ के मिल्की नटी फ्लेवर इस चॉकलेट बार को विदाउट अ डाउट जो है Taste कर सकते हो, खा सकते हो। और ये अगर वीडियो पसंद आया तो वीडियो को यहाँ पे जो आप नीचे लाइक बटन पे प्रेस करके लाइक कर सकते हो, चैनल को यहाँ पे सब्सक्राइब कर सकते हो और मिलते हैं अगले वीडियो में।